वेद प्रकाश जी हमारे साथ हैं, dalit Activist हैं। dalit जी,
प्रक्रिया प्रक्रिया गोपनीय सर।
जी जी जी।
dalit जी,
जी जी।
सर गोपनीय प्रक्रिया होती
अब माफ कीजिएगा, वेद प्रकाश जी आप
जी जी।
है, लेकिन सारी बात
dalit Activist हैं, आपको ऐसा लगता है वेद प्रकाश जी कि आज विवेक कुमार को लेकर जो समर्थन कर रहे हैं लोग सिर्फ कुशवाहा समाज के लोग हैं, आप dalit हैं, क्या आपके समर्थन में लोग आते हैं ऐसे?
जी। जी जी अनूप जी। नहीं, बात यह है कि जाति के नाम पर किसी भी कर भ्रष्टाचारी को समर्थन नहीं दिया जा सकता है।
जी।
अगर हम अपनी जाति के भ्रष्टाचारी अधिकारी को समर्थन करते हैं तो हम अपने आप को धोखा देते हैं, अपने समाज को धोखा देते हैं। पद पर वो जब अधिकारी रहते हैं तो उनको समाज की याद नहीं आती है, और जब गला गर्दन फंसती है तो वो उनको समाज की याद आती है, या तो वो dalit कहते हैं अपने आप को या फिर पिछड़ा कहते हैं।
जी।
लेकिन इन लोगों को आरक्षण इसलिए नहीं दिया जाता है कि वो व्यक्तिगत समृद्धि करें। आरक्षण का मतलब है कि आप आरक्षण से जाते हैं, एसएसपी बनते हैं, तो आप अपने समाज का प्रतिनिधित्व करें, आपके समाज के साथ कहीं अन्याय ना हो, इसके लिए आपको कम नंबर पर सेलेक्ट किया जाता है। लेकिन ये लोग करते क्या है, आरक्षण लेने के बाद जाते हैं पद पर और व्यक्तिगत समृद्धि करते हैं। इसका बिल्कुल समर्थन करना गलत है।
नहीं, आपके सामने वेद प्रकाश जी आपके सामने बैठे हुए हैं, संतोष कुशवाहा जी हैं और अंजय मेहता जी, जो बातें ये कह रहे हैं उसका आप समर्थन करते हैं, क्या लगता है ये सही कह रहे हैं?
मैं किसी dalit जो भ्रष्टाचार बिल्कुल नहीं, नहीं, लेकिन लेकिन नहीं, ओबीसी से हैं विवेक सर जो हैं, उनका समर्थन नहीं किया जा सकता है। लेकिन Bihar में जिस तरह से जो भी अधिकारी पकड़े जा रहे हैं, जिन पे कार्रवाई हो रही है, वो या तो dalit होते हैं या पिछड़ी जाति के होते हैं।
जी।
अगड़ी जाति के जितने भी अधिकारी हैं किसी पर इस तरह की कार्रवाई नहीं होती। तो क्या अगड़ी जाति का होने का ये मतलब थोड़े ना है कि वो ईमानदारी का सर्टिफिकेट लेके आते हैं? तो इस तरह की कार्रवाई अगड़ी जाति के अधिकारियों पर क्यों नहीं की जाती है? क्या आप इस बात का प्रमाण पत्र देते हैं कि अगड़ी जाति के जितने भी अधिकारी हैं सब पाक साफ हैं, ईमानदार हैं? तो इस पर संदेह जाना लाजमी है कि अगड़ी जाति के अधिकारी को कौन प्रमाण पत्र दे दिया जाता है? क्या उसके सरनेम में ये प्रमाण पत्र है कि वो एकदम पाक साफ है, ईमानदार है?
चलिए, ये बात आपकी बिल्कुल सही है, मैं भी मानता हूं कि आप, आप कहीं से किसी को सर्टिफिकेट नहीं दे सकते कि कौन क्या है, लेकिन आज विवेक, विवेक जो कुमार है, एसएसपी है, उनके लिए ऐसा हो रहा है।
ऐसी कार्रवाई dalit पिछड़े अधिकारियों पे क्यों की जाती है?
आज विवेक कुमार को कहकर ऐसा कहा जा रहा है, मांझी जी भी कहते हैं दलितों पर ज्यादा अत्याचार हुआ है। संतोष जी, अगर आज आप
ए, एक चीज मैं एक चीज मैं और कहना चाहता हूँ सर, अनूप सर जरा बोलने, मैं Nawada से हूँ और Nawada के जो एसपी हैं वो dalit समाज से है, विकास वर्मन, और Nawada में सबसे ज्यादा dalit उत्पीड़न हो रहा है, दलितों की हत्याएं हो रही है, तो मैं उस एसपी का समर्थन नहीं कर सकता हूं इसलिए कि वो dalit है।
जी। जी।
dalit एसपी को इसलिए आरक्षण दिया गया है, उनको आरक्षण मिला कि अपने समाज के साथ अन्याय नहीं होने दे।
जी।
सबसे ज्यादा दलितों पर अत्याचार Nawada में हो रहा है, तो मैं इस बेस पे कि वो dalit है और मैं dalit हूं, इसके लिए हम उनका समर्थन नहीं कर सकते, क्योंकि उनके dalit होते हुए उनके प्रतिनिधित्व जी दलितों पे सबसे ज्यादा अत्याचार Nawada में हो रहा है।
बिल्कुल। चलिए वेद प्रकाश जी, वेद प्रकाश जी, आज कुशवाहा समाज को लेकर
के बीच में रखेंगे और सरकार के बीच में भी रखेंगे।
जी जी
बात हो रही क्योंकि विवेक जी उस समाज से आते हैं और शायद आज ये लोग आवाज भी उठा रहे हैं। क्या आपको ऐसा लगता है कि ये चुनावी सुगबुगाहट है, शायद इस वजह से वोट बैंक की राजनीति हो रही है?
नहीं नहीं, चुनाव चुनाव भ्रष्टाचार तो कभी
संतोष जी जिस तरह से कह रहे हैं कि उन्होंने पार्टी से अपने काम के बदले कुछ मांगा, उनको पद से हटा दिया गया, तो अब ये क्या आरोप लग रहे हैं और क्यों समर्थन कर रहे हैं, आपको कुछ लग रहा है?
नहीं।
नहीं, इनका पार्टी का इंटरनल मामला उस पर नहीं कहना है, लेकिन एक बात मैं कहना चाहूंगा कि साजिश के तहत किसी अधिकारी को फंसाया जा सकता है, उनके घर में डॉलर नहीं रखा जा सकता, उनके घर करोड़ों रुपया
जी।
क्यों नहीं रखा जा सकता?
नहीं नहीं रख, नहीं रखा जा सकता।
रखा जा सकता है, डॉलर क्यों नहीं रखा?
उसके बाद की बात है कि जाति के नाम पर भरत, मुझे बोलने दीजिए सर, हमने बीच में नहीं बोला, हमें बोलने दीजिए।
कुछ भी रखा जा सकता है। अगर अगर साजिश होगा तो साजिश में सारा चीज हो सकता है।
वक्त की कमी है।
जाति के नाम पर अगर जी जी जल्दी एक लाइन बोलने दीजिए।
जी।
जाति के नाम पर अगर भ्रष्ट अधिकारियों का समर्थन करना गलत है तो कल मुजफ्फरपुर में फूलन देवी के हत्यारे शेर सिंह को राणा को बुलाया गया क्षत्रिय समाज द्वारा, उसका भी विरोध होना चाहिए, वो भी गलत है कि क्यों किसी हत्यारे को, हाँ क्षत्रिय महासभा ने बुलाया फूलन देवी के हत्यारे को मुजफ्फरपुर में कार्यक्रम करके वीर कुंवर सिंह के कार्यक्रम में, वो भी गलत है।
बिल्कुल।
और कठुआ में धर्म के नाम पर बलात्कारी का समर्थन करना भी गलत है, ये भी गलत है। और बरमेश्वर मुखिया के समर्थन में Patna में आतंक मचाना भी, वो भी गलत है, जो दलितों के हत्यारा बरमेश्वर मुखिया।
बिल्कुल गलत है। और अगर विकास को, Bihar को विकास के राह
जी
उपेंद्र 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 कुशवाहा उपेंद्र कुशवाहा जी।
पर बढ़ाना है तो मिलजुल कर चलना होगा, इस जातिगत राजनीति से ऊपर उठना पड़ेगा।
जी
फिलहाल आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
जाति है, जाति है तो जातिवाद होगा।
तो दुर्भाग्य ये इस तरह के मामले पर भी भ्रष्टाचार के समर्थन में राजनीति हो रही है और हैरानी इस बात की भी कि इसमें विपक्ष के साथ साथ सत्ता पक्ष के कई नेता हैं जो अपनी ही सरकार को इस मामले में घेरने में लगे। अब सोचना आप सबको है कि ये राजनीति न्याय के लिए है या फिर चुनाव को देखते हुए अपनी साख या वोट बैंक को बढ़ाने के लिए। नमस्कार।